प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने आज शुक्रवार के उस कार्यक्रम को लेकर के जिसमें मैं एक जातक की कुंडली का अध्ययन करने वाला हूं। नाम है इनका अथर्व। डेट ऑफ बर्थ है 4 फरवरी 2009, दिन बुधवार का चौदह बज के सैंतालीस मिनट, जन्मस्थान पुणे, महाराष्ट्र। आइए कार्यक्रम के आरंभ में एक बात बताता हूं जो कि बहुत समझने वाली है। कितनी अजीब बात है ना, ज्योतिष और जन्म कुंडली ये ऐसे क्षेत्र हैं जो हमें ये बताने की भरपूर स्थिति में होते हैं कि कौन से नाव पे तुम चढ़ोगे तो तुम्हारे जीवन की यात्रा सफल और सुखद हो जाएगी। पर वस्तुतः हम इस पे भी कई बार संदेह कर चुके होते हैं, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। ये वो विज्ञान है जो आपको भविष्य देखने की क्षमता विकसित करने की शक्ति देता है। ये वो विज्ञान है जहां आप जा करके जिसके दूरबीन और जिसके यंत्रों में झांक करके आप अपने ही को फिर से तस्वीर के माध्यम से देख लेते हो। आइए अथर्व जी की कुंडली का अध्ययन करते हैं। सबसे पहले इनका पञ्चाङ्ग बता देता हूं। विक्रम संवत 2065, शक संवत 1930। जिस संवत्सर में इनका जन्म हुआ है उस संवत्सर का नाम शुभकृत संवत्सर है और नाम से ही जैसे पता चल रहा है कि व्यक्ति शुभ कर्मों को करने वाला और शुभ करता है। शुभ कृत संवत्सर में जन्मे लोग श्रेष्ठ होते हैं, मति बुद्धि अच्छी होती है, बहुत ज़्यादा ना तो लंबे होते हैं और ना बहुत ज़्यादा छोटे, मध्यम कद की ऊंचाई होती है, बलिष्ठ शरीर को धारण करने वाले होते हैं, धर्म अधर्म का ज्ञान इन्हें बहुत अच्छे तरीके से होता है और माता के निकट रह करके ये अपने जीवन की नैया पार करना चाहते हैं। शुभकृत संवत्सर में जन्मे लोगों में शुभता प्राप्त करने की स्थितियां मजबूत होती हैं। व्यक्ति का जन्म उत्तरायण में हुआ है। उत्तरायण में जन्म है तो सत्कर्मी होगा, उत्तरायण में जन्म है तो महत्वाकांक्षी होगा, उत्तरायण में जन्मा है तो श्रेष्ठ बुद्धि का होना चाहिए, उत्तरायण में जन्मा है तो सबका आदर करने वाला होगा, उत्तरायण में जन्मा है तो आत्मविश्वास से भरा हुआ होगा, उत्तरायण में जन्मा है तो व्यक्ति माता का और पिता का लाभ प्राप्त करने वाला होगा। आत्मविश्वास कभी भी हीन भावना से ग्रसित नहीं होती है। उत्तरायण में जन्मा है तो व्यक्ति श्रेष्ठ और अच्छे विचारों का रखने वाला होता है। ये उत्तरायण के प्रभाव व्यक्ति को मति बुद्धि में विकसित होते देखा जाता है। व्यक्ति के विचार अच्छे होते हैं पर व्यक्ति होता बड़ा तीव्र है।
आगे बढ़ने पे पता चलता है व्यक्ति का जन्म शिशिर ऋतु में हुआ है, मतलब प्रेम कर सकता है व्यक्ति। और आगे बढ़ने पे और देखता हूं तो शुक्ल पक्ष के दशमी तिथि और बुधवार का जन्म। शुक्ल पक्ष में जन्मे हैं तो दाम्पत्य अच्छा होना चाहिए, पति प्रेम करने वाली और पत्नी प्रेम करने वाले मिलते हैं। और उसके बाद उल्टा बोल गया, पति प्रेम करने वाला और पत्नी प्रेम करने वाली मिलती है। शुक्ल पक्ष में जन्मे हैं तो संतान उत्पत्ति में बाधा नहीं होती है। शुक्ल पक्ष में जन्मे हैं तो विचार अच्छे होते हैं। शुक्ल पक्ष में जन्मे हैं तो मन सुंदर होता है। शुक्ल पक्ष में जन्मे हैं तो श्रेष्ठ बुद्धि काम करती है। मन हतोत्साहित, परेशान, चिंतित और व्यथित नहीं होता है। धन की स्थितियां अनुकूल होती हैं। ये सब बातें हैं। दशमी तिथि का जन्मा व्यक्ति श्रेष्ठ होता है क्योंकि विजयादशमी है। ये दशमी तिथि पूर्णा तिथि के अंतर्गत आती है और पूर्णा तिथि दशमी तिथि को वैसे भी आप अगर समझते हैं तो जरा विचार करके देखिए। विजयादशमी एकादशी के पहले के दिन दशमी की ही तिथि होती है, तो इस वजह से दशमी तिथि एक ऐसी तिथि के रूप में जानी जाती है जो विशेषतया हमारे भारतीय पंचांगीय पद्धति में बड़ी महत्वपूर्ण है। और ऐसी स्थिति में जन्मे लोग श्रेष्ठ होते हैं, मति बुद्धि अच्छी होती है, श्रेष्ठ कर्म करना इनके जीवन का निहित कर्तव्य होता है। बीजारोपण के लिए ये तिथि भी अच्छी मानी जाती है। तो व्यक्ति जो काम करेगा, जिस चीज को छू देगा, उसे वो स्वर्ण में तब्दीली उसकी हो जाती है। जन्म कुंडली में अगर तिथि आपकी जन्म कुंडली की स्थिति दशमी तिथि की बन रही है, तदुपरांत इसमें जन्मे लोगों में श्रेष्ठता देखने को आसानी से मिल जाती है। ये एक ऐसी तिथि के नाम से जानी जाती है जो बेहतर ही है और प्रत्येक प्रकार से व्यक्ति को परिपूर्ण बनाती है, चाहे वो धर्म के मामले में हो, चाहे वो धन के मामले में हो, चाहे कर्तव्य के मामले में हो, चाहे पराक्रम के मामले में हो, चाहे सामाजिक स्थिति के मामले में हो या राजनीतिक स्थिति के मामले में हो, प्रत्येक स्थितियों में दशमी तिथि का जन्मा जातक निपुण होता है। बुधवार का व्यक्ति का जन्म है। बुधवार के जन्म होने के कारण कलुषित नहीं है, भगवत भक्त है, भगवान विष्णु की आराधना करने वाली स्थितियां बनती हैं। बुधवार का जन्म है तो प्रासंगिकता से अगर ये बात देखते हैं तो बुधवार के जन्म में लोग गणितज्ञ होते हैं और इनमें तार्किक क्षमता बड़ी तीव्र होती है। बुद्धिमान और याद करने की क्षमता इनके कुंडली में मजबूती से देखी जा सकती है। बुधवार के जन्मे होने के कारण व्यक्ति कृतज्ञ होता है और दूसरों के परोपकार का बदला हमेशा याद रखता है और उसके बदले की भावना से युक्त न होकर के व्यक्ति हमेशा ही उसके परोपकार के तले दबा रहता है। आगे बढ़ने पे पता चलती है बात कि व्यक्ति का जन्म रोहिणी नक्षत्र में हुआ है, तो ये ठीक है। तीव्र व्यवसायिक गुणों को रखने वाला, श्रेष्ठ कर्मों का करना और सबके साथ मेल बना करके रखने वाला होता है। रोहिणी नक्षत्र का जन्मा जातर जातक तीव्र तीव्र सुंदर ओष्ठ होते हैं।
होठ के ऊपरी हिस्से को मोटा प्रायः देखा जा सकता है। नेत्र बिल्कुल काले हो सकते हैं, बाल भूरे हो सकते हैं और व्यक्ति न तो लंबा और ना बहुत ज्यादा छोटा, सामान्य लंबाई का धारण करने वाला, मजबूत कंधों वाला होता है और जीवन में अगर विपरीत परिस्थितियां बन भी जाती हैं तो व्यक्ति उसे आसानी से सह लेता है। ये बातें भी बनती हैं। जन्म कुंडली में ब्रह्म योग ये श्रेष्ठ है, तैतिलकरण ये श्रेष्ठ होता है। तैतिलकरण थोड़ा कष्टदायी होता है, जीवन में कभी-कभी समस्याएं भी लेके आता है, पर ब्रह्म योग में जन्मा जातक साक्षात भगवत भक्त होता है और भगवान विष्णु की उपासक उपासना के लिए जाना जाता है। अगर व्यक्ति अपने जीवन में कभी भी भगवान विष्णु की पूजा करे या उनके नित्य प्रतिदिन मंदिर का दर्शन करे तो जीवन में कष्टों की स्थितियां kamjor हो जाती हैं। आगे बढ़ने पे पता चलता है वैश्य वर्ण और गण हो जाएगा इनका मनुष्य का। वैश्य वर्ण के जन्मे होने के कारण व्यक्ति समान है और प्रत्येक चीजों को बराबर का अधिकार देता है। समाज के प्रत्येक वर्गों को अच्छे तरीके से समझता है और प्रत्येक व्यक्ति को, समाज के प्रत्येक व्यक्ति का आदर इसके द्वारा किया जाता है। वैश्य वर्ण के होने के कारण और बुधवार के जन्मे होने के कारण, रोहिणी नक्षत्र के जन्मे होने के कारण, उत्तरायण में जन्मे होने के कारण, शिशिर ऋतु में जन्मे होने के कारण, शुक्ल पक्ष में जन्मे होने के कारण ये पंचांग बेहतर ही नहीं बहुत ज्यादा अच्छा बन रहा है। वैश्य वर्ण व्यक्ति बराबर है, सबके साथ समान व्यवहार करेगा, समतुल्यता का भाव रखता है, इक्विवेलेंट होता है और सबके साथ व्यवहार सूचक शब्द ही इस्तेमाल करता है। वैश्य वर्ण के बाद मनुष्यगण का है तो व्यक्ति के अंदर दया भी है, छल भी है, कपट भी है, ईर्ष्या भी होगी कभी-कभी, द्वेष भी रखेगा कभी-कभी और दया का पात्र भी बन जाता है। क्रोध करने के बाद तुरंत ही ठंडे हो जाने की स्थितियां बिल्कुल हो जाती हैं। मनुष्यगण के होने के कारण व्यक्ति के अंदर सोलहों कला का व्यक्ति पारखी हो जाता है और प्रत्येक व्यक्ति को आसानी से समझने की कला इसके अंदर विकसित होते देखी जाती है। ये समस्त चीजें जो एक व्यक्ति के अंदर होनी चाहिए, ये पंचांग धारित करने वाली बन रही है। मैंने इनसे बात नहीं करी है, ना ही इनसे मेरी बात हुई है, तो कल बात करूंगा कैसा बना है कार्यक्रम, कल इनसे पूछूंगा। तो आइए अब इनकी कुंडली में ग्रह स्थितियों को बता देता हूं। जन्म कुंडली में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण ग्रह होते हैं सूर्य। अगर इनकी कुंडली में कमजोरी देखी जाती है तो कुंडली को कहीं ना कहीं कमजोरी मिल जाती है। मिथुन लग्न की इनकी कुंडली बनती है और जातक 2009 का है। इस आधार पर जो समय मिला है इसके आधार पर कुंडली मिथुन लग्न की बनी। राजकुमार से प्रेरित ये लग्न, द्विस्वाभाविक लग्न, और ये ऐसी राशि है जो तीव्रतया विकास करती है। ये ऐसी राशि है जो भौतिकता को युक्त रख करके आगे चलती है। व्यक्ति मिथुन लग्न का है तो थोड़ी सी चीजों को बता दूं तो लग्न और राशि का प्रभाव कैसा होगा वो थोड़ी सी चर्चा अगर इसी सेशन में कर देता हूं तो लग्न के अधिपति देखिए द्विस्वाभाविक राशि में ही बैठे हैं, धनु राशि में, और वहां से लग्न को देख रहे हैं। व्यक्ति राजकुमार से प्रेरित है। नक्षत्र को बाद में बताऊंगा, पर यहां पे लग्न के अधिपति को लग्न का देखना ये बड़ा बेहतर हो जाएगा और लग्न को मजबूत करने की स्थितियों में दिखा रहे हैं। ऐसी स्थितियों में कि जब लग्न का अधिपति लग्न को देख रहा होता है तो कुंडली मजबूती की तरफ बढ़ जाती है और लग्न का अधिपति लग्न को देखता है तो व्यक्ति का स्वास्थ्य, व्यक्ति का चित्त, व्यक्ति का व्यवहार, व्यक्ति की स्थितियां मजबूती की तरफ जाती हैं। ये द्विस्वाभाविक लग्न होता है और जन्म कुंडली में लग्न के अधिपति 9 नंबर की राशि में बैठे हैं, ये भी द्विस्वाभाविक ही राशि होती है। ऐसी स्थिति में कि जब लग्न कुंडली में लग्न के अधिपति द्विस्वाभाविक राशि में बैठेंगे तो व्यक्ति ना तो चंचल है और ना ज्यादा स्थिर, मतलब सामान्य है और जैसी स्थितियां होती हैं वैसा कर्म करता है। मिथुन लग्न के जातकों में बदलने की भावना बड़ी अजीब होती है, ये तुरंत बदल जाते हैं। और मिथुन लग्न के जातकों की स्थितियों में एक बात और भी जुड़ जाती है कि इनका भरोसा ना करो, ये कब क्या कर बैठेंगे कुछ भी पता नहीं चलता है। मिथुन लग्न के जातकों में भौतिकता का आह्वान ज्यादा होता है, ये सांसारिक भोगों के प्रति इनकी संलिप्तता ज्यादा होती है। मिथुन लग्न के जातक पत्नी प्रिय होते हैं और पत्नी जो कहती है वही कई बार ज्यादा कर लेते हैं। मिथुन लग्न के जातक और मिथुन लग्न के जातकों में ऐसी स्थितियां देखने को मिलती है कि इनके जीवन में तीव्रतम विकास करने की जो उत्कंठा होती है वो बड़ी तीव्र होती है। ये तुरंत ही सब कुछ पा जाना चाहते हैं और बदले की भावना इनमें तीव्रता से कूट कूट करके भरी होती है। हालांकि इनके अंदर ये बात कम होगी। ये बात मैं मिथुन लग्न की बात कर रहा था। राजकुमार होते हैं ना, तो इन्हें तुरंत ही सब चीज पा जाने की इच्छा होती है और अपने कर्मों पे ही भरोसा ज्यादा होता है। भरोसेमंद ये खुद कम होते हैं, पर सामने वाले पे भी ये भरोसा नहीं करते हैं। तो भरोसे वाली स्थितियां थोड़ी कम होती हैं दोनों तरफ से, ना ये किसी को भरोसे में रख सकते हैं, ना इनका भरोसा कोई जीत पाता है। और लाभ लेने की स्थितियां इनसे कोई सीख सकता है। मिथुन लग्न के जातकों पर कभी भरोसा ना करना, ना एक बार तो तिरछी नजर से देख ही लेना। ये बात मैं हर बार कहता हूं और आगे भी कहूंगा। आइए, यहां सूर्य पराक्रम भाव के अधिपति जाकर के अष्टम भाव में बैठे हैं। सूर्य 21 अंश 42 कला के यहां पे वो, अब ये देखिए तो ये सम संख्या की राशि है। सम संख्या में 21 अंश का ग्रह अगर हो जाए तो कुमार अवस्था को प्राप्त करेगा, मतलब ग्रह फल करेगा। अष्टम भाव में सूर्य बैठे हैं तो वो अपना फल दिखाएंगे और क्या फल दिखाएंगे ये बाद में बताऊंगा। नक्षत्र चंद्रमा का है, चंद्रमा देखिए बैठे हैं रोहिणी नक्षत्र में, यानी कि सूर्य जिस नक्षत्र में बैठे हैं उस नक्षत्र का अधिपति अपने ही नक्षत्र में है, यानी कि सूर्य को यहां भी एक पॉजिटिविटी मिल रही है। साथ ही साथ वो त्रिक भाव के अधिपति होकर के शनि के साथ परिवर्तन में भी जा रहे हैं, ये भी एक अच्छी स्थिति देखी जा रही है। अब आगे बात चंद्रमा की कर देता हूं। अब बात चंद्रमा की कर देता हूं। आपकी कुंडली के लिए चंद्रमा देखिए बनते हैं धन भाव के अधिपति, और धन भाव के अधिपति होकर के उच्च के बैठे हैं 10 अंश पे। ये ग्रह सम संख्या की राशि में वृद्ध हो जाएगा।
सम संख्या की राशि में छह अंश से ज्यादा ये वृद्ध अपने नक्षत्र में हैं, उच्च के हैं, ये स्थितियां ठीक हैं और शुभता के लक्षणों को दिखा रहे हैं। सूर्य को अगर मैं देखता हूं तो यहां पे ये परिवर्तन में तो हैं दोनों एक दूसरे से, मतलब सूर्य की राशि में शनि और शनि की राशि में सूर्य बैठे हैं, पर जिस राशि में सूर्य बैठे हैं उस राशि का अधिपति तात्कालिक शत्रुता में गया है और वैसे भी वो दोनों एक दूसरे से शत्रु होते हैं, तो ये ग्रह अशुभता के लक्षणों को भी दिखाएगा। प्रभाव में है पर अति शत्रु का बैठा है, तो इसके प्रभाव देखने वाले होंगे। अब आइए मंगल की बात कर लेता हूं। मंगल पराक्रम, तेज, शौर्य, ऐश्वर्य, जीवटता और मेहनत करने की इच्छा, प्राबल्यता और शासन जहर की तरफ फैलने की स्थिति और व्यक्ति के ऊपर छा जाने की प्रवृत्ति, ये सब मंगल देते हैं। व्यक्ति को डोमिनेटिंग बनाते हैं नेचर वाइज। लाभ के अधिपति और उनकी दूसरी राशि बनती है अष्ट, छठे भाव में, आठ नंबर यहां वृश्चिक राशि और मेष राशि, इन दोनों भावों के अधिपति होकर के जाकर के बैठे हैं उच्च के, यानी कि इस भाव का अधिपति और रोग भाव का अधिपति अष्टम में बैठा उच्च का होकर के, और अवस्था उसकी देखिए पांच अंश की है, वो मृतप्राय है। डिग्री में पांच अंश सैंतालीस कला ग्रह मृतप्राय हो गया और उत्तराखाड़ा नक्षत्र ऊर्जा से ही युक्त नक्षत्र सूर्य के नक्षत्र में बैठा है, जो कि खुद अति शत्रु का बैठा है। तो स्थितियां समझने वाली होंगी। बुध की बात करूंगा अब। बुध जन्म कुंडली में विद्वान बनाने के लिए जाने जाते हैं, तार्किक क्षमता देते हैं, व्यक्ति के डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी को बढ़ाने वाले होते हैं और ऐसी स्थिति में लग्न के अधिपति भी हैं वो, यानी कि कुंडली के महत्वपूर्ण स्वामी हो जाते हैं वो। और एक ऐसा भाव जो सर्वश्रेष्ठ होता है और कुंडली का सबसे महत्वपूर्ण चैप्टर होता है लग्न, यहाँ के अधिपति होकर के सूर्य के नक्षत्र में बैठे हैं और जन्म कुंडली में अट्ठाईस अंश पे हैं वो। मृतप्राय यहाँ भी लग्नेश मृतप्राय होकर के बैठे हैं डिग्री में, पर लग्न पे उनकी दृष्टि बड़ी kamjor होगी और ऐसी स्थिति में कि ये समान व्यवहारों को दिखाने वाले होंगे, समान व्यवहार करेंगे ये। क्यों? क्योंकि यहाँ के अधिपति गुरु नीच राशि में बैठे हैं पर उनका नीचत्व भंग हो रहा है, पर यहां पे अगर देखता हूं तो ये ग्रह आधा फल करेगा। आधा मतलब अपने जिस भी भाव में बैठा है, जहां भी वो देखेगा या जहां का वो अधिपति है, उन सभी चीजों में वो आधा फल करेगा, मतलब सम राशि का समान व्यवहार करेगा वो, न तो बहुत बढ़िया और न बहुत खराब। अब गुरु की बात करता हूं। व्यक्ति की कुंडली में गुरु सुख, विद्या, धन, ऐश्वर्य और आध्यात्मिक सुख के कारक होते हैं। आपकी कुंडली के लिए वो बनते हैं सप्तम भाव के अधिपति, अष्टम भाव में नीच राशि में बैठे हैं, पर उस राशि का अधिपति वहीं बैठा है और गुरु और मंगल का जो संबंध है वो तेरह और पांच अंश का है, यानी कि बहुत बेहतरीन वाला तो भंग नहीं हो रहा है, नीच भंग। पर हाँ, एक बात यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से समझने में आएगी कि बात की कुंडली में लग्न के अधिपति वहां बैठे होने के कारण गुरु को एक अतिरिक्त बल मिलेगा और साथ ही साथ अपने भाव से निकटस्थ बैठने के कारण भी गुरु को बल मिलेगा। पर अष्टम भाव में बैठने का प्रभाव अलग होगा। यहाँ पे गुरु भी आपकी कुंडली में तेरह अंश के हैं, ये सामान्य व्यवहारों को देने वाले दिखा रहे हैं, सामान्य से बेहतर ही परिणाम करेंगे। पर हाँ, ये वस्तुतः स्थितियां नीच के होने के कारण निगेटिव ही जा रही हैं। अब शुक्र की बात करता हूं। शुक्र सांसारिक भोगों का मालिक होता है और वो दरअसल अगर कुंडली में अच्छी स्थिति में रहा तो बेहतरीन व्यक्ति को सांसारिक सुखों का भोक्ता बना देता है। इनकी कुंडली में शुक्र बारहवें और पंचम भाव के अधिपति, मिथुन लग्न की कुंडली में वो बारहवें भाव के अधिपति होते हैं और पंचम भाव के अधिपति होकर के देखिए दशम स्थान में बैठे हैं, वो उच्च के होकर के, और ग्रह सात अंश एक कला का है। जिस नक्षत्र में बैठा है उस नक्षत्र का अधिपति परिवर्तन योग सूर्य के साथ किए हुए हैं। तृतीय भाव के अधिपति के साथ उनका परिवर्तन हो रहा है, शनि का, सूर्य तृतीय भाव के अधिपति होते हैं। शुक्र यहाँ पे उच्च के हैं और kamjor हैं डिग्री के हिसाब से। उच्च का तो ग्रह है पर सामान्य फलदायी होगा। अब शनि की बात करूंगा। व्यक्ति की कुंडली में शनि भाग्य भाव के और अष्टम भाव के अधिपति होते हैं। इसका प्रभाव बाद में बताऊंगा आगे। पर यहां पे शनि अति शत्रु की राशि में बैठे हैं, सूर्य के नक्षत्र में बैठे हैं और वो सूर्य चंद्रमा के नक्षत्र में, यानी कि शनि का संबंध सूर्य से बना, सूर्य का संबंध चंद्रमा से बना। ये तीनों ग्रह एक दूसरे के साथ त्रिकोणात्मक संबंध बना रहे हैं क्रमशः नक्षत्र में। और उसके बाद जरा गौर करिए तो यहां वो अति शत्रु के बैठे मृतप्राय होकर के, क्योंकि डिग्री 26 की है और ये डिग्री जो है 26 अंश की और राशि विषम संख्या की है। तो यहां पे शुक्र और शनि सामान्यतया शुभ फलदायी ही होंगे, शुभ फलदायी ही होंगे, क्योंकि त्रिकोण के अधिपति होकर के केंद्र में बैठे और भाग्य के अधिपति होकर के भाग्य को देख रहे हैं और साथ ही साथ परिवर्तन योग भी बना रहे हैं, त्रिक भाव में बैठे हैं। यहां पे शनि अच्छे परिणाम देने वाले बनेंगे। अब बात राहु केतु की कर लेता हूं। राहु और केतु कहां बैठे हैं जन्म कुंडली में? देखिए यहां पे अष्टम भाव में राहु और द्वितीय भाव में केतु अकेले। चंद्रमा की राशि में जहां का अधिपति उच्च का है तो शुभ राशि में बैठे हैं, नक्षत्र शनि का है और ये स्थितियां अच्छी होती हैं। ये सम राशि के दोनों ही ग्रह अवस्था में पंद्रह अंश के हैं, सोलह कला के, तो युवा अवस्था के हो जाएंगे। अब जरा विचार करिए तो जन्म कुंडली में ग्रह कैसे बैठे, तो सूर्य सबसे पहले अतिशत्रु का, चंद्रमा उच्च का, मंगल उच्च का, बुध स्वभावतः ये द्वितीय स्वभाव द्विस्वाभाविक राशि में बैठे हैं तो निकटता से ठीक ही होंगे। पर गुरु की बात करता हूं तो नीच के, जिनका निचत्व भंग kamjor हो रहा है, शुक्र उच्च के हैं, शनि जन्म कुंडली में अति शत्रु के बैठे हैं, राहु और केतु सम राशि में बैठे हैं। ये ग्रहों की स्थितियां थी। अब आइए आपको आपके नक्षत्र के बारे में चर्चा कर देता हूं। जातक का जन्म रोहिणी नक्षत्र के पहले चरण में हुआ है और जरा विचार करिए तो नक्षत्र के अधिपति वही बनते हैं जो चंद्रमा है। चंद्रमा अपने ही नक्षत्र में बैठे हैं। अब जरा विचार करिए तो जन्म कुंडली में मृगशिरा का लग्न बना और लग्नेश बैठे सूर्य के नक्षत्र में। तो ध्यान से समझिए, इस स्थिति को पहले समझते हैं। तो लग्न बना मृगशिरा का, यानी कि व्यक्ति ऊर्जा से भरा हुआ होगा, ये बात तो समझ में आ रही है। छल कपट भी उसके पास होगा क्योंकि मिथुन लग्न का है और बदलाव भी पसंद करता है, प्राकृतिक चीजों का धाता होगा, प्राकृतिक चीजें उसे पसंद आएंगी, यात्रा का प्रिय होगा क्योंकि चंद्रमा इन सब चीजों के लिए जाने जाते हैं, परिवर्तन करने वाला है और अपनी स्थितियों पे मेंटेन नहीं रहता है और मेंटेन करने में इसको दिक्कत होती है। चंद्रमा बारहवें हैं और साथ ही साथ सूर्य बुध जो हैं वो लग्न के अधिपति सूर्य के नक्षत्र में बैठे हैं, वो कहीं ना कहीं अष्टम भाव में बैठा है। तो नक्षत्र का प्रभाव अष्टम में गया, परिवर्तन भी हुआ है शनि के साथ, बहुत समझिएगा ध्यान से। लग्न बना मृगशिरा का, व्यक्ति के अंदर ऊर्जा है। चंद्रमा बने रोहिणी के, मजबूत भी हुए पर वो प्राकृतिक सौंदर्य के प्रेमी होंगे। व्यक्ति यात्रा प्रिय होगा, सुंदर ओष्ठ हैं, गाल फूले हो सकते हैं और व्यक्ति बिल्कुल थुलथुला है, एकदम काया सुंदर है, बेहतरीन है, पानी चेहरे का अच्छा है, बाल भूरे मैंने बताया शुरू में ही। और उसके बाद यहां पे बुध बने हैं उत्तराषाढ़ा के, ये सूर्य का नक्षत्र होता है। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में जन्मे लोग राज्य से युक्त होते हैं, राजसी पदों पे जाकर के काम करने वाले होते हैं, प्रायोगिक होते हैं, महत्वाकांक्षी होंगे और व्यक्ति सर्वश्रेष्ठ कर्म का करने वाला होता है, नैतिकता से युक्त होता है। पर यहां पे लग्न, जो लग्न जिस नक्षत्र में बैठा है उस नक्षत्र का अधिपति अष्टम में गया है और चंद्रमा भी बारहवें में है। बुध भी द्विस्वाभाविक होकर के द्विस्वाभाविक राशि में बैठा है, इस वजह से व्यक्ति के बिगड़ने की स्थितियां कई बार ज्यादा हो जाती हैं। मित्र कम बनाएं, बिल्कुल लिमिटेड मित्र बनाएं और मित्रों पे बहुत ज्यादा भरोसा भी ना करें क्योंकि चतुर्थ भाव खाली है। यहां का अधिपति अपने भाव से चतुर्थस्थ गया है, इस वजह से कहीं ना कहीं मित्रों से धोखा मिलने की संभावनाएं भी बनती हैं। व्यक्ति किसी के द्वारा चीट किया जा सकता है। सूर्य, राहु, मंगल और गुरु एक साथ अष्टम भाव में बैठे हैं, ये ठीक नहीं होता है, पर उसके बारे में भी चर्चा करूंगा कि कैसे ये ठीक होगा, इसके बारे में बात अभी बाकी है। नक्षत्र का प्रभाव व्यक्ति को शुद्ध मानसिकता का बनाएगा, तीव्र व्यवसायिक बनाता है। व्यक्ति तैतिल करण का जन्म है तो अपना अगर काम भी करना चाहे भविष्य में तो कर सकता है, कलाओं के क्षेत्र में काम कर सकता है, इंजीनियरिंग कर सकता है, टेक्निकली किसी भी चित्र की जो नक्काशी बनाने वाली बात होती है वो क्षेत्र में जा सकता है, जैसे कि भवन आदि का जो नक्शा बनाया जाता है वो चीज मुझे पता नहीं वो क्या कहते हैं, वो क्षेत्र में जा सकता है। नक्काशी करना, चीजों को अच्छे तरीके से गूढ़ तरीके से समझना, संगीत लिखना, गीतकार हो जाना, निर्देशन का कला, निर्देशन व्यक्ति कर सकता है, ज्योतिषी बन सकता है, वाणी से संबंधित कोई भी काम कर सकता है, consultancy प्रोवाइड करा सकता है, पांडित्य का कर्म कर सकता है, कथावाचक बन सकता है, प्रोफेसर बन सकता है, लेक्चरर बन सकता है, वकील बन सकता है। ये सारी चीजें इनकी कुंडली में हैं। और सबसे जो अच्छी स्थिति है कि व्यक्ति टेक्निकल क्षेत्रों में जाकर के अपना काम करे। क्लियर है ये बात? अब यहीं पे आपको आपकी कुंडली में एक एक ग्रहों के बारे में अब यहीं से शुरू कर रहा हूं, तो ध्यान से समझिएगा और एक एक भावों पे एक एक ग्रहों के अच्छे से तरीके से समझने का और समझाने का प्रयास करूंगा। आइए शुरू करते हैं। आइए अब सबसे पहले एक एक भावों पे चर्चा करते हैं। भाव से शुरू करता हूं आज। ये लग्न, यहां का अधिपति इसको देखा, ये अच्छी बात है। जन्म कुंडली में चंद्रमा इसके पीछे उच्च के मतलब मजबूत है, इसको बल मिलेगा। और यहां का अधिपति जहां बैठा है वो किसी भी प्रकार के पापक ग्रहों से उसका कोई वास्ता नहीं है। लग्न के पीछे चंद्रमा और आगे केतु शुभ ग्रह की राशि में बैठे हैं। यहां का अधिपति उच्च का है तो लग्न को शुभ कर्तरी लगेगा, ये पाप कर्तरी नहीं होगा। इस वजह से इसके प्रभावों से मुक्त हो जाएंगे जातक, क्योंकि केतु जिस राशि में बैठा है उस राशि का अधिपति उच्च का अपने नक्षत्र में होने से उस नक्षत्र को बल मिला, राशि के अधिपति चंद्रमा को, और साथ ही साथ इसका अलग एक प्रभाव होगा जब बारहवें भाव में आऊंगा तब। पर लग्न यहां पे ठीक हो रहा है। लग्न के अधिपति लग्न को देख भी रहे हैं और लग्न से केंद्र में ही बैठे हैं, लग्न से केंद्र में ही शुक्र उच्च के हैं। ये सबसे अच्छी बात है। इस कुंडली की सबसे अच्छी बात यहीं से बताना शुरू कर देता हूं। लग्न से केंद्र में शुक्र उच्च के, ये बेहतर है, व्यक्ति को पदा विभूषण बनाएगा, पद प्रतिष्ठित और सम्मान भोक्ता बनाएगा सांसारिक सुखों का, क्योंकि दिग्बल क्षेत्र को देखेंगे। अपने भाव से केंद्र में जाकर के ग्रह बैठा है तो थोड़ा दाम्पत्य kamjor हो सकता है स्वास्थ्य में, दाम्पत्य मतलब पत्नी स्वास्थ्य में kamjor हो सकती हैं, हो सकता है कभी-कभी विचार ना मिले या पत्नी बहुत ज्यादा चंचल हो या जातक खुद चंचल है क्योंकि मिथुन से प्रेरित है, तो ये बात बनती है। यहां पे जन्म कुंडली में लग्न के ऊपर किसी भी ग्रह का कोई प्रभाव नहीं, लग्न स्वयं देख रहे हैं और न तो राहु का प्रभाव और न ही केतु का प्रभाव। साथ ही साथ लग्न पे शनि का कोई प्रभाव नहीं, राहु का प्रभाव नहीं, केतु का प्रभाव नहीं। मंगल जन्म कुंडली में बैठे हैं तो यहां से, तो यहां से भी उनके ऊपर भी कोई प्रभाव नहीं है, यानी कि लग्न बिल्कुल विशुद्ध है और शुभ ग्रहों से युक्त है, क्योंकि लग्न में केंद्र में ही दो दो शुभ ग्रह, जहां बुध भी शुभ ग्रह लग्नेश होकर के और शुक्र उच्च के शुभ ग्रह, लग्न के पीछे ही चंद्रमा उच्च के, और जन्म कुंडली में ये स्थितियां कुंडली को मजबूती की तरफ बढ़ा रही हैं। तो जो निगेटिविटी है कुंडली में वो तो बताऊंगा ही, तो पर ये सबसे अच्छी बात थी। उसके बाद जन्म कुंडली में केतु का यहां बैठना ये धनदायक होगा, क्योंकि इसके अधिपति उच्च के हैं और ये शुभ ग्रह का होकर के बैठा है, सम राशि का युवा होकर के बैठा है, ये फल इनके अच्छे ही देखने को मिलेंगे। व्यक्ति शुद्ध वाणी को बोलने वाला होगा, मीठी वाणी बोलेगा, अपनी वाणी से लोगों को प्रभावित करेगा। अब मैं द्वितीय भाव पे आ चुका हूं। जन्म कुंडली में द्वितीय भाव में केतु बैठे और यहां पे पुष्य नक्षत्र के बैठे हैं, व्यक्ति शुद्ध बोलेगा, और प्रायोगिक बोलेगा, जितनी आवश्यकता है उतनी ही वाणी बोलेगा और अपनी वाणी से लोगों को प्रभावित भी करेगा। सुंदर चेहरे का धारण करने वाला है। केतु बैठे हैं तो थोड़ा सा मलिन हो सकता है कभी-कभी, धूप आदि से संभावनाएं kamjor होती हैं, जलने की स्थितियां ज्यादा बनती हैं, कई बार सनबर्न होने की तकलीफें भी झेलनी पड़ती हैं। केतु है, अष्टम भाव को देख रहा है, राहु है, द्वितीय भाव को देख रहे हैं। ऐसी स्थितियों में व्यक्ति की वाणी शुद्ध होगी, परिष्कृत होगी और गंधर्व की भांति इसके चेहरे को देखा जाता है। व्यक्ति मनुओं की तरह श्रेष्ठता को प्राप्त करता है, राजनीतिक पद प्रतिष्ठा भी प्राप्त करेगा। ये द्वितीय भाव है, यहां पे केतु बैठे हैं और ये भाव को सुलभता से मजबूत करने वाली स्थितियों में ले जा रहे हैं। इस केतु की पांचवी दृष्टि यहां, यहां का अधिपति उच्च का गुरु के साथ, सूर्य के साथ और साथ ही साथ परिवर्तन योग भी लगा है। ऐसी स्थितियों में व्यक्ति को स्वास्थ्य पे ध्यान देना बहुत ज्यादा kamjor नहीं कहूंगा, क्योंकि चंद्रमा उच्च के होकर के यहां पे देख रहे हैं, यानी कि वो बल देंगे। माता से दूरी हो सकती है, पर व्यक्ति माता से दूर जाना नहीं चाहता है, निकट ही रहना चाहता है। माता के घर के निकट, माता के पास, माता के पक्षों से मजबूती, क्योंकि ये मामा का भाव है और यहाँ के अधिपति होकर के मंगल उच्च के होकर के मित्रवत होकर के बैठे हैं, क्योंकि शनि की ये राशि है और दरअसल वो भाग्य भाव के अधिपति की दूसरी राशि है और यहाँ मंगल तृतीय भाव में बैठे हैं, अपने भाव से तृतीयस्थ लाभ का क्षेत्र दिखा रहे हैं। तृतीय एकादशवें में गया ग्रह लाभदायी होता है और केतु उसको देख रहा है, राहु के साथ बैठे हैं। यहाँ पे एक्सीडेंट वगैरह के योग भी बनेंगे, पर जरा विचार करिए, यहाँ पे बैठे हैं चार ग्रह, सूर्य, राहु, गुरु और मंगल। मैं इस भाव पे हूं, पर इस भाव का पूरक भाव ये होता है, इस वजह से यहां की भी चर्चा कर रहा हूं। और इस भाव में बैठा ग्रह पांचवी दृष्टि से यहां देख रहा है, इस वजह से भी इससे उसका संबंध बन रहा है। तो यहां पे सूर्य, राहु, गुरु और मंगल में जो सबसे ज्यादा मजबूत देखने में आ रहा है वो आपकी कुंडली में, मुझे जो चीज मैं देख रहा हूं उसमें शुभता और अशुभता के दृष्टिकोण से यहां सबसे ज्यादा सूर्य ही देख रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जन्म कुंडली में एक तो वो परिवर्तन राजयोग बना रहे हैं और उसके बाद वो त्रिक भाव के अधिपति होकर के त्रिक भाव में ही बैठे हैं। पर शनि यहां पे वक्री हैं, पर सूर्य कभी वक्री नहीं होते। वक्री जब ग्रह हो जाता है तो उसको अशुद्धि का दोष लग जाता है, सामान्यतया उसको अशौच लग जाता है। ये बात समझने वाली है। इस वजह से यहां पे इतने सारे ग्रह बैठे हैं ना, पर वहां पे सबसे ज्यादा मजबूती से उपस्थित सूर्य ही हैं, क्योंकि षडबल में सूर्य जीरो डिग्री नब्बे कला के हैं और गुरु जीरो डिग्री चौरासी कला के हैं। इसी सूर्य को अगर मैं navmansh कुंडली में देखता हूं तो वो चंद्रमा की राशि में बैठे हैं दिग्बली होकर के यहां, यहां से भी सूर्य को एक बल मिल रहा है क्योंकि वो लाभेश हो जाएंगे navmansh कुंडली में। और डिग्री के बाद अगर मैं उनकी स्थितियों को navmansh में देखता हूं तो पुष्य नक्षत्र में बैठे हैं। पुष्य नक्षत्र navmansh में यह नक्षत्रों का श्रेष्ठ राजा होता है, तो यहां से भी सूर्य को बल मिला। वहां पे बैठे थे गुरु, पर गुरु को देखता हूं navmansh में तो वो चंद्रमा के साथ बैठे हैं। गज केसरी योग का निर्माण navmansh कुंडली में वो कर रहे हैं और जन्म कुंडली में वो कृतिका नक्षत्र में बैठे हैं। ये सूर्य का नक्षत्र होता है। यहां से भी अगर देखता हूं तो ग्रह उच्च का है, पर लग्न कुंडली में वो नीच का है, पर navmansh कुंडली में वो अपने भावों को मजबूती से दिखा रहा है, अपने प्रभावों को बढ़ा रहा है। इस वजह से गुरु और सूर्य इस कुंडली में kamjor होने के बावजूद भी अपने से अच्छे फलों को दिखा रहे हैं। ये नैतिक तत्व के वो ग्रह होते हैं जिनका कुंडली में मजबूत होना अत्यंत आवश्यक होता है। तो यहां पे केतु की स्थिति, यहां व्यक्ति को अपच की समस्या होगी, सर्दी खांसी जुकाम थोड़ी सी हो सकती है। अगर जातक को नहीं हो तो माता को संभव है, अगर माता को नहीं हो तो मामा को संभव है। ये बात बनती है। अब बात केतु की सातवीं दृष्टि यहां, और यहां पहले से ही राहु बैठे हैं। एक्सीडेंट वगैरह, कभी-कभी चेहरे पे चोट चपेट की घटनाएं घटेंगी और ऐसी स्थितियों में कि राहु गुरु मंगल और वहां पे सबका असर होगा तो व्यक्ति को कई बार मित्रों से नुकसान होगा। व्यक्ति कई बार अपनी तीखी वाणी से कई बार लोगों को ना चाहते हुए भी रुष्ट कर जाएगा। पर वाणी का लाभ आपको ले लेना चाहिए। कभी भी बोलने से पहले एक बार सोच लेना चाहिए। कभी भी कोई पैसा लगाने या कभी भी किसी को पैसे देने से पहले दो चार बार अपने माता या किसी से भी पूछ लेना चाहिए। जो निकटस्थ लोग हैं उनसे सलाह मशविरा कर लेना चाहिए। ये बात बनती है। मित्रता कम लोग से हो। कभी भी जब कभी यात्रा पे निकले तो बहुत अच्छे ड्राइवर के साथ निकले, अकेले यात्रा करने से बचें, बारिश में बाहर जाने से बचें, सींग वाले जानवरों से बचें, गहरे पानी में जाने से बचें, गैस लाइटर जलने वाली चीजों से थोड़ा दूर रहने की स्थितियां बनती हैं। ये बात बनती है। इस केतु की नवी दृष्टि यहां पड़ेगी और यहां पे बैठे हैं शुक्र उच्च के, तो डिग्री यहां पे केतु की युवा अवस्था की थी। यहां पे जिस ग्रह को देख रहे हैं वो ग्रह भी उच्च का है और युवा अवस्था शुक्र शुभता को दिखा रहे थे। अब यहां पे जरा देखिए तो ये शनि के नक्षत्र में बैठे थे और केतु की दृष्टि यहां पड़ेगी और ये है चंद्रमा की राशि जो व्यवसायिक ग्रह होता है जो अपने ही नक्षत्र में बैठा है। ये सारी स्थितियां व्यक्ति को कार्मिक बनाएंगी। और केतु की दृष्टि जब यहां पड़ेगी तो निसंदेह व्यक्ति को कभी-कभी जब केतु की दशा चलेगी तो व्यक्ति को दारोमदार मिलेगा और व्यक्ति पे दारोमदार होगा। वो कई प्रकार के कर्मों को करने की स्थितियां उसके जीवन में आएंगी। जब गुरु की दशा चलेगी तब, जब शुक्र की दशा चलेगी तब, जब केतु की दशा चलेगी तो व्यक्ति को नए अपॉर्चुनिटी, जो एक उसको क्या बोलते हैं, नई संभावनाएं, मैं अंग्रेजी बोल रहा था फंस गया, नई संभावनाएं मिलती हैं और व्यक्ति को नया काम भी मिलता है। ये बात यहां पे समझने में आ रही है। यहां शुक्र उच्च के हैं तो व्यक्ति को पद पा पद पे ले जाने वाला बनाएंगे, पद पे विभूषण कराते हैं, पद धारण करवाते हैं और व्यक्ति को सांसारिक सुखों का भोक्ता भी बनाएंगे, क्योंकि केतु पहले से ही एक ऐसे ग्रह को देख रहा है जो उच्च का है और शुक्र और केतु एक दूसरे से नवम पंचम के संबंध में हैं, तो जब भी शुक्र में केतु आए या केतु में शुक्र आए तो ये स्थितियां अच्छी होंगी। क्लियर है ये बात? तीसरे भाव पे आता हूं। यहां पे बैठे हैं अष्टम भाव के अधिपति और भाग्य भाव के अधिपति। भाग्य के अधिपति होने के बावजूद अष्टम भाव के अधिपति होते हैं वो, तो भाग्य में थोड़ा कमजोरी भी देखने को मिलेगा और भाग्य में निश्चित रूप से कुछ ना कुछ कमजोरी देखने को मिलेगी। इस वजह से जातक को बजरंग बली की पूजा कर लेनी चाहिए, हनुमान चालीसा का पाठ कर लेना चाहिए, बजरंग बली का प्रतिदिन दर्शन हो जाए तो बड़ा लाभ होगा। यहां पे शनि व्यक्ति मेहनत करने में आगे होगा, व्यक्ति को मेहनती बनाएंगे। यहां से चंद्रमा केंद्र में है, यहां से छठे भाव में जरा देखिए तो चार ग्रह बैठे हैं, एक दो तीन चार पांच छह, चार ग्रह। और यहां से आठवें घर में देखिए तो जन्म कुंडली में बनता है कौन? शुक्र उच्च का है। एक शुभ ग्रह यहां, यहां पे एक शुभ ग्रह यहां गुरु भी बैठे हैं, पर सातवें घर का भाव का अधिपति वो खुद होता है। भाग्य भाव का अधिपति होकर के अष्टम भाव का भी अधिपति है, जहां पे स्वयं जन्म कुंडली के सप्तम भाव के अधिपति विराज रहे हैं। दाम्पत्य में कमजोरी हो सकती है। शनि की उच्च दृष्टि यहां पड़ रही है, इस वजह से व्यक्ति को शौर्य, पराक्रम, ऐश्वर्य, इन सभी चीजों का लाभ मिलेगा। व्यक्ति को कभी भी यह नहीं सोचना चाहिए कि वो जो काम करेगा उसका लाभ उसे मिलेगा कि नहीं मिलेगा। बिल्कुल मिलेगा, क्योंकि यहां पे यहां का अधिपति उच्च का है, योग कारक स्थिति बना रहा है। जन्म कुंडली में यहां से वो स्वतंत्र हो जाएंगे शुक्र और अपना संपूर्ण फल पंचम भाव का ही देंगे। पंचम भाव के अधिपति होकर के दशम भाव में बैठे हैं, शनि की उच्च राशि का निर्माण हो रहा है और ये शुक्र की मूल त्रिकोण राशि भी है। ऐसी स्थितियों में कि शनि की तीसरी दृष्टि जब यहां पड़ेगी और ये योग स्थितियां जन्म कुंडली में बड़ी मजबूती को दिखा रही हैं, तो निस्संदेह व्यक्ति धार्मिक भी होगा, अपने पितरों का आशीर्वाद भी प्राप्त कर सकता है अगर उनकी आराधना कर ले तो। सूर्य को अर्घ देना चाहिए, हनुमान चालीसा का पाठ मैंने बताया ही। और यहाँ के अधिपति होकर के शुक्र जाकर के उच्च के हो रहे हैं, तो व्यक्ति का कैरियर वाला क्षेत्र, व्यक्ति के प्रेम वाला जो सेक्टर बन रहा है, व्यक्ति के दाम्पत्य का जो भाव बन रहा है, व्यक्ति के पत्नी के साथ मेल मिलाप का जो भाव बन रहा है, व्यक्ति के पराक्रम के बाद किए गए फल का जो भाव बन रहा है, व्यक्ति की इन्वेस्टमेंट सेक्टर का जो भाव बन रहा है, शेयर सट्टेबाजी, लॉटरी आदि का जो भाव बन रहा है, ये सब मजबूती की तरफ जा रहे हैं। और ये स्थितियां बेहतरीन है क्योंकि शनि विपरीत राजयोग भी बना रहे हैं। क्लियर है?
न्याय के कारक होते हैं ना, और यहां पे उच्च दृष्टि डालेंगे तो ये बेहतर हो जाएगा। पर ग्रह अति शत्रु का है तो विलंब भी कर सकता है, ये बात भी कहूंगा, पर मिलेंगी सारी चीजें। ओके, यहां से सातवीं दृष्टि यहां धार्मिक और धर्म का पुरोधा, धर्म का मालिक, और व्यक्ति जब भी शनि की दशा से गुजरेगा अकेलापन महसूस करेगा, एकाकी हो जाएगा, अकेले रहना पसंद करेगा, किसी को उत्तर देना नहीं चाहेगा। जब कभी भी शनि की दशा आएगी तो व्यक्ति के अंदर धार्मिक भावनाओं का प्राबल्य होगा और व्यक्ति खूब धार्मिक पूजा पाठ, धर्म में जाना, धार्मिक कृत्य करना, दान देना, लोगों की सहायता करना, गो सेवा करना, गाय की सेवा करे तो ज्यादा और अच्छी बात होगी, क्योंकि चंद्रमा उच्च के और गुरु नीच के हैं, इस वजह से। और गुरु चंद्रमा का योग भी तो बन रहा है। लग्न कुंडली के बाद लग्न कुंडली में देखिए तो गुरु चंद्रमा एक दूसरे से नवम पंचम के संबंध में है, तो ये गजकेसरी योग बनेगा, पर गुरु के प्रभाव को kamjor देखा जा रहा है, इस वजह से उसका लाभ कम होगा। पर navmansh में उसकी स्थिति अच्छी बनेगी, इस वजह से जीवन के एक सेक्टर के आने के बाद व्यक्ति निसंदेह अंतिम अवस्था तक बेहतर होता जाएगा और प्रत्येक दिन उसकी स्थितियां मजबूती की तरफ ही बढ़ रही हैं। क्लियर है? दसवीं दृष्टि जन्म कुंडली में यहां पड़ेगी, यहां पे चंद्रमा को देखेंगे, वो दसवीं दृष्टि से चंद्रमा को देखेंगे और चंद्रमा है उच्च का, पर शनि kamjor है, इस वजह से यहां पे विष दोष नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि जो ग्रह देखेगा वो तो खुद ही परेशान सा है, अपनी उच्च राशि को देखेगा तो बल देगा, पर यहां पे वो शुक्र की राशि को देख रहा है, उसके mitr होते हैं, जहां देखेगा वहां के अधिपति उच्च के हैं, तो इस वजह से कहीं ना कहीं व्यक्ति को सरकारी क्षेत्रों से लाभ, अपने जन्म स्थान से दूर जाने की प्रवृत्ति भी कभी-कभी कर लेनी चाहिए, और अगर करना चाहता है तो बिल्कुल कर सकता है, क्योंकि, क्योंकि विदेश भाव का अधिपति उच्च का है और वो भी केंद्र में, दशम स्थान में, तो बाहर निकलिए। शनि तो वैसे भी बाहर जाने के लिए बोल रहे हैं और चंद्रमा को देख ले रहे हैं, तो मन परेशान होगा। अब यहां पे क्यों? थोड़ा सा, बहुत ज्यादा नहीं, क्योंकि व्यक्ति की, व्यक्ति की जन्म की तिथि जो है वो शुक्ल पक्ष के दसवीं तिथि की है, तो शुक्ल पक्ष के दसवीं तिथि के चंद्रमा होते हैं पूर्ण रूप से शुभग्रह, तो ये चंद्रमा बलवान है, इस वजह से शनि का जो प्रभाव होगा वो थोड़ा कमेगा और व्यक्ति के मन स्थिति को उतना ज्यादा परेशान नहीं करेगा जितना इसको कर सकता था या जितना ये कर सकता है। तो इतनी स्थितियां हैं कि व्यक्ति के मन को चंचल रखेगा, कभी-कभी उसके धन आने की स्थितियों को kamjor करेगा, कभी-कभी धन का बचाना मुश्किल होगा, व्यक्ति खर्च ज्यादा कर बैठता है, व्यक्ति को कभी-कभी बाएं नेत्रों से संबंधित समस्या हो सकती है, दंत रोगी हो सकता है, ये समस्याएं बन सकती हैं। पर वस्तुतः चंद्रमा को यहां पे शनि का असर कम प्रभावित करेगा। क्लियर है? चौथे भाव पे आता हूं। चौथे भाव के अधिपति बुध अपने भाव से केंद्र में गए हैं, पत्नी रोगी ना मिले इस वजह से मिला करके करिएगा विवाह। मंगल उच्च का अष्टम में बैठा है, आप मांगलिक भी होते हैं, पर गुरु के साथ बैठा है, इस वजह से उसके प्रभावों में कमी भी आएगी, पर फिर भी कुंडली मिला लीजिएगा, क्योंकि चतुर्थ भाव के अधिपति अपने भाव से चतुर्थस्थ गए हैं, ये ठीक नहीं होता है।
चतुर्थ और लग्न के अधिपति होकर के लग्न को देख रहे हैं, ये व्यक्तित्व को बेहतर बनाएंगे, विकसित बनाएंगे और अपने प्रभावों से व्यक्ति दूसरे लोगों को प्रभावित करने की क्षमता तीव्रतम है। यहां पे शुक्र देख रहे हैं जो खुद उच्च के हैं और ये उनका दिग्बल क्षेत्र भी है, तो यहां पे व्यक्ति को सांसारिक सुख यानी कि भूमि, भवन, वाहन, इन सब चीजों का व्यक्ति भोक्ता भी होगा। कहने का मतलब कि व्यक्ति की कुंडली में यहां पे अगर शुक्र की राशि बनेगी या शुक्र का संबंध बनेगा तो निसंदेह वो ग्रह खुश है, योग कारक है, पंचम का अधिपति होकर के उच्च का हो रहा है, कैरियर वाला क्षेत्र भी अच्छा है, यश गौरव सम्मान प्राप्त करने की स्थितियां भी बन रही हैं। पंचम भाव का अधिपति चतुर्थ भाव को देख रहा है और पंचम भाव के अधिपति और साथ ही साथ चतुर्थ भाव के अधिपति, चतुर्थ और पंचम बुध और शुक्र एक दूसरे से केंद्र में हैं, यह संबंध भी बड़ा अच्छा होता है। इस वजह से कहीं ना कहीं ये स्थितियां व्यक्ति के जीवन में, मतलब ये दोनों भाव मजबूत हो रहे हैं, लग्न मजबूत, दशम मजबूत, चतुर्थ मजबूत, पंचम मजबूत, ये स्थितियां बहुत अच्छी बन रही हैं। और उसके बाद एकादशवें भाव के अधिपति मंगल बनते हैं, वो भी उच्च के हैं, पर अष्टम में गए हैं, इस वजह से लाभ कभी-कभी कम मिलेगा, पर उस पर आऊंगा तब बताऊंगा, क्योंकि ये इसका पूरक था, इस वजह से इसको भी देखना जरूरी होता है। धन ठीक है, लाभ ठीक है, पर थोड़ा कम। यहां के बाद यहां आता हूं, यहां की चर्चा तो कई बार कर चुका हूं। पंचम भाव का अधिपति है, वो ठीक बन रहा है, शनि की उच्च राशि है, शुक्र की मूल त्रिकोण राशि है, शनि की दृष्टि भी जा रही है और यहां पे किसी भी प्रकार का कोई संबंध नहीं बन रहा है। यहां के कारक गुरु kamjor हैं, पर वो अष्टम भाव में जाने के कारण व्यक्ति को जन्मस्थान से दूर भी भेजेंगे, विलगाव की स्थितियां पैदा करेंगे और कई बार गुरु की दशा में या शुक्र की दशा में व्यक्ति को काम ही ऐसा आएगा कि उसको बाहर रहना पड़ेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ के अधिपति विदेश भाव के अधिपति उच्च के हैं, तो उनका प्राबल्य है और वो शुभता का लक्षण ही दिखाएंगे। तो व्यक्ति जब कभी भी निर्णय लेना चाहता है तो शुक्र की दशा में निर्णय ले सकता है, शनि की दशा में निर्णय ले सकता है, या कभी भी गुरु की दशा में अच्छे निर्णय ले सकता है। ये बात मतलब जीवन में अगर कभी कोई निर्णय लेना हो तो गुरु के नक्षत्र में हो, अनुराधा नक्षत्र में हो, पुष्य नक्षत्र में हो, रोहिणी नक्षत्र में हो, मृगशिरा नक्षत्र में हो, चित्रा नक्षत्र में हो, तो ये ये नक्षत्र जो हैं वो व्यक्ति के लिए सपोर्टिव बन रहे हैं। क्लियर है? अष्टम छठे भाव के अधिपति मंगल उच्च के हैं, विपरीत राजयोग बनाएंगे तो व्यक्ति के जीवन में घटनाएं भी घटेंगी। हो सकता है छोटे भाई के कारण घटे, या व्यक्ति यहां पे शनि है और अति शत्रु का बैठा है तो मुझे तो लगता है कि ये अकेले ही होंगे, और ये बात सही भी हो सकती है। पर छठे भाव के अधिपति अष्टम भाव में गए हैं, तीव्र आयु का मालिक बनाएंगे और साथ ही साथ वहां गुरु और राहु साथ बैठे हैं, सूर्य भी बैठा है, तो व्यक्ति के जीवन में कई बार कैरियर वाला सेक्टर थोड़ा प्रभावित होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि लाभ के अधिपति उच्च के हैं पर अष्टम में गए हैं। हालांकि वहां पे पापग्रहों की अधिकता देख रहा हूं, क्योंकि राहु भी, मंगल भी, सूर्य भी क्रूर, एकमात्र शुभ ग्रह गुरु बैठे हैं जो कि सप्तम भाव के अधिपति होकर के अष्टम में गए हैं। दाम्पत्य को कई बार धनदायक बनाते हैं, पर स्वास्थ्य kamjor सा रहता है।
छठे भाव के अधिपति होकर के अष्टम में मैं इसकी समस्या बता चुका था, बाहर निकलने से बचें, बारिश होने से बचें, बारिश में निकलने से बचें, और कई बार व्यक्ति को वज्रपात आदि की समस्याएं भी देखने को मिलती हैं, तो बाहर जाने से पहले कई बार विचार कर लेना चाहिए। क्लियर है ये बात। सप्तम भाव के अधिपति गुरु अष्टम भाव में गए हैं, इसकी चर्चा मैं पहले ही कर चुका हूं, क्योंकि गुरु यहां पे श्रवण नक्षत्र में बैठे हैं, गुरु की दृष्टि चंद्रमा के ऊपर है, गज केसरी योग का निर्माण होगा, पर गुरु navmansh में अच्छे देखे जा रहे हैं लग्न कुंडली से ज्यादा। इस वजह से ये स्थितियां कहीं ना कहीं दाम्पत्य में आने के बाद और दाम्पत्य के सूत्र में बंधने के बाद ज्यादा लाभकारी देखी जा रही हैं। यहां पे सप्तम भाव के अधिपति अपने भाव से धन के भाव में गए हैं, तो दाम्पत्य धनदायक होगा। दाम्पत्य में आने के बाद धन की स्थितियां और ज्यादा बढ़ाने वाली होंगी। गुरु वहां बैठा है, पत्नी सुंदर मिलेंगी, और राहु भी बैठा है तो कंफ्यूजन भी बनेगा कभी-कभी, क्योंकि सप्तम भाव के अधिपति के साथ मंगल बैठा है जो कहीं ना कहीं पापी भाव का अधिपति है, तो पत्नी कभी-कभी झूठ भी बोलने वाली होंगी। आपसे हो सकता है कि वो कई बार झूठ बोल सके, ये बात भी बनती है। अब उसके बाद वहां सूर्य बैठा है तो पराक्रमी होगी और महत्वाकांक्षी भी होगी, आपके काम को लेकर के एग्रेसिवनेस उनमें देखा जा सकता है। अष्टम भाव के अधिपति स्वयं शनि परिवर्तन राजयोग बनाए हैं, छठे भाव अष्टम भाव के अधिपति होकर के तीसरे भाव में गए हैं, ये अच्छी स्थिति है, व्यक्ति को मेहनती बनाएंगे और आयु का विधाता भी बनाएंगे, आयु का लाभ भी मिलेगा क्योंकि शनि कहीं ना कहीं शुभता ही दिखा रहे हैं। अतिशत्रु के भाव में दोनों गए हैं, यहाँ पे सूर्य भी अतिशत्रु के, शनि भी अतिशत्रु के, पर फिर भी इसका लाभ उनको मिलता रहेगा, आयु में लाभ मिलेगा, पर कमजोरी कैरियर में कमजोरी, काम बनते बनते बिगड़ेगा, क्योंकि भाग्य के अधिपति होकर के अष्टम भाव को होकर के रुष्ट हुए हैं वो, तो थोड़े से तो परेशान करेंगे, भाग्य को kamjor करेंगे, और उनको मनाने के लिए आपको बजरंगबली की पूजा और पितरों को हमेशा जल देना चाहिए अमावस्या के दिन कम से कम। उसके बाद यहां पे चार ग्रह बैठे, पर यहां पे मजबूती से सूर्य ही बन रहे हैं, उनके ठीक पीछे गुरु का बल मिलेगा, पर मंगल उच्च के हैं, इस वजह से अपना वो स्वतंत्र फल करने वाले बन रहे हैं, ये बात बन रही है। पर वहां पे चार ग्रहों में से सिर्फ एक ग्रह है जो सबसे ज्यादा बलवान हो रहा है, और वो है सूर्य। उसके बाद गुरु, आ, उसके बाद गुरु और उसके बाद मंगल। मंगल भी यहां पे अच्छे परिणाम देने वाले होंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि वो एक ऐसे भाव के अधिपति बनते हैं जो जीवन में आने वाली ऑब्स्टेकल को दिखाता है, परेशानियों को दिखाता है। तो छठे भाव के अधिपति होकर के अगर अष्टम भाव में बैठे हैं, लाभ के अधिपति होकर के अगर पापग्रह की राशि यहां बनी है, पापग्रह की राशि यहां बनी है, पापग्रह की राशि यहां बनी है और पापग्रह होकर के मंगल यहां बैठा है, तो व्यक्ति के जीवन में परेशानी आए चाहे कितनी, पर व्यक्ति उसको जीत ही जाता है। ये अष्टम भाव का faladesh था। नवम भाव के अधिपति नवम भाव को देख रहे हैं, व्यक्ति को पितरों को जल देना चाहिए, उनके नाम पर कभी-कभी तिल दान कर देना चाहिए काला। दशम भाव में उच्च के शुक्र, यहां के अधिपति होकर के गुरु नीच के हो रहे हैं, जिनका नीचत्व भंग kamjor हो रहा है, ऐसी स्थितियों में भी और सूर्य के भी अष्टम भाव में जाने के कारण, और साथ ही साथ यहां गुरु भी kamjor, सूर्य भी अष्टम भाव में kamjor होते हैं, व्यक्ति के नैतिक पतन के कारण बनते हैं। सूर्य अष्टम में, गुरु अष्टम में, केतु का प्रभाव अष्टम में, राहु का प्रभाव अष्टम में, मंगल का प्रभाव अष्टम में, ये सारी स्थितियां कहीं ना कहीं व्यक्ति के नैतिकता की कमजोरी को दिखा रही हैं। ऐसी स्थितियों से व्यक्ति को नशे से, नशा आदि के चक्कर में ना पड़ना चाहिए। कभी भी अपने से उच्चिष्ट लोगों के साथ ही व्यवहार अच्छा करना चाहिए। पिता का आदर करना चाहिए। पिता के स्वास्थ्य में वृद्धि के लिए हमेशा सूर्य को अर्घ देना चाहिए। पिता का सम्मान करना चाहिए, नहीं तो पिता का kamjor होना संभव है। दशम भाव में उच्च के शुक्र हैं, ये कैरियर वाले क्षेत्र को मजबूत कर रहे हैं। यहां से यहां का अधिपति अष्टम भाव में गया है और कहीं ना कहीं केतु उसको देख रहे हैं, तो व्यक्ति को कई बार कंफ्यूजन में भी ले जाते हैं। तो कैरियर को लेकर के कंफ्यूजन में ना रहें, हालांकि वो पद धारण कराएगा ही कराएगा। एकादशवें भाव के अधिपति मंगल उच्च के हो रहे हैं, अष्टम भाव में गए हैं। ऐसी स्थितियों में कि उनका योग जो बन रहा है वो जन्म कुंडली के पराक्रम भाव के अधिपति के साथ बन रहा है। मंगल और सूर्य ये दोनों एक साथ गए हैं अष्टम में, इस वजह से तो ये भी पापी भाव होता है और ये भी पापी भाव है, यहां भी पापी भाव है। इस वजह से ये कहीं ना कहीं व्यक्ति के प्रैक्टिकल होने का भाव दिखा रहे हैं। व्यक्ति प्रैक्टिकलिज्म को लेकर के चलने वाला है और कई बार वो धार्मिक चीजों से विरक्ति भी करेगा और कई बार वो अधर्मी भी बनना चाहेगा और कई बार नियम पालन नहीं करना चाहेगा और कई बार आलस्य भी करेगा। कई बार क्योंकि चंद्रमा के ऊपर शनि का प्रभाव है, सूर्य ऊर्जा, मंगल ऊर्जा, गुरु शुभ और राहु बल, ये सब अष्टम में गए हैं, तो उसको वो कुंठा का भाव दिखा रहा है। इस वजह से आपके पास लाभ की स्थिति है, इसको समझ लीजिए। अगर जैसे ही आप kamjor पड़ेंगे तो निसंदेह चंद्रमा kamjor कर रहा है, क्योंकि बाहर है वो, बाहर जाना ठीक नहीं होता है शुभ ग्रहों का, और खास करके चंद्रमा और सूर्य का, गुरु का, ये अंक कम देते हैं, मेहनत ज्यादा करवाते हैं। सूर्य अगर बाहर चला जाए तो व्यक्ति के आत्मविश्वास को kamjor कर देते हैं, बिगड़ने के चांसेस कई बार बढ़ जाते हैं बारहवें और अष्टम में होने के कारण। इस वजह से माता पिता से ये बात कहूंगा, तिरछी नजर से हमेशा अपने बच्चे को देखा करिए। उसके मित्र, उसके आने जाने की स्थितियां, वो क्या कर रहा है, कहां बैठा है, क्या देख रहा है, क्या कर रहा है, किससे बात कर रहा है, कैसी स्थितियों से गुजर रहा है, बदलाव के समय पे आप उसके साथ कितने निकट से हैं। जब व्यक्ति बड़ा हो रहा है तो उसके साथ आप कितने निकट से हैं, उसको अपनेपन का भाव माता और पिता से दोनों से मिलना चाहिए, क्योंकि माता बाहर हैं और पिता अष्टम में हैं, तो निसंदेह आप दोनों को उसके साथ हमेशा ही रहना होगा। बारहवें भाव के अधिपति शुक्र उच्च के हैं, अगर जन्म स्थान से दूर भी जाना चाहते हो तो जा सकते हैं, पर केंद्र में दो दो शुभ ग्रह के होने के कारण व्यक्ति अपने घर से दूर नहीं जाना चाहता है, पर अगर जाएगा तो लाभ होगा। इनकी कुंडली में जो मजबूत राशि हो रही है वो मिथुन राशि हो रही है, तो मिथुन राशि की तरफ अगर व्यक्ति जाकर के कोई काम करे, या मिथुन राशि के जातकों से मिलकर के अगर कोई काम करे, या मेष राशि से जातकों के साथ अगर मिलकर के कोई काम करे, अगर कुंभ राशि के जातकों के साथ मिलकर के अगर कोई काम करे तो लाभ होगा। अगर मिथुन, कुंभ और मेष इन राशि के वर्णों से जुड़ करके अगर कोई काम शुरू करना चाहे तो काम कर सकता है। और ऐसी स्थिति में कि इनकी कुंडली में जो पांच सबसे अच्छी बात है वो मैं बता चुका हूं, एक एक भावों पे चर्चा कर चुका हूं। गुरु चंद्रमा का गज केसरी योग लग्न कुंडली में थोड़ा kamjor पर navmansh में मजबूत हो रहा है। सूर्य यहां पे अतिशत्रु के होने के बावजूद navmansh कुंडली में दिग्बली हो रहे हैं, गुरु उच्च के हो रहे हैं। ये स्थितियां जन्म कुंडली को अच्छी बना रही हैं। व्यक्ति के पराक्रमी होने का प्रमाण शनि यहां दे रहे हैं। व्यक्ति के मानसिक कमजोरी के कम होने का प्रमाण चंद्रमा के ऊपर शनि की दृष्टि के बावजूद भी कम हो रही हैं। ये स्थितियां अच्छी हैं। साथ ही साथ जन्म कुंडली में मंगल उच्च के हैं और उनकी चौथी दृष्टि जन्म कुंडली में यहां पड़ेगी जो कि उनके खुद की राशि होगी। ये अच्छी बात होती है। गुरु की पांचवी दृष्टि चंद्रमा पे, सातवीं दृष्टि धन भाव पे उच्च की दृष्टि डालेंगे, पर वो खुद kamjor हैं, इस वजह से वो धन को सही जगहों पे कई बार खर्च करने में नहीं उनका लाभ मिलेगा। पर चंद्रमा धन भाव का अधिपति होकर के बाहर गया है, व्यक्ति को बैलेंस इकट्ठा करने में कई बार दिक्कत होगी। इमोशनली व्यक्ति कई बार ज्यादा खर्च कर बैठता है। नवी दृष्टि से जन्म कुंडली में पंचम चतुर्थ भाव पे गुरु की राशि, गुरु की दृष्टि पड़ेगी। यहां पे व्यक्ति के जीवन में सुख, क्योंकि शुक्र भी देख रहे हैं, बुध की राशि है, शुभ ग्रह की राशि बनी, शुक्र उच्च के होकर के शुभ ग्रह होकर के देख रहे हैं, गुरु देख रहे हैं। ऐसी स्थितियों में इसका संपूर्ण लाभ भी मिलने की स्थितियां हैं, पर थोड़े से उसमें उलटफेर की संभावना भी बनेगी क्योंकि गुरु थोड़े से kamjor भी दिख रहे हैं क्योंकि वो नीच के हैं। ये स्थितियां बनती हैं। सूर्य की सातवीं दृष्टि यहां वाणी प्रभावित करने वाली है, इसका लाभ आपको ले लेना चाहिए और उतना ही बोलना चाहिए जितनी आवश्यकता हो। कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। कल इनकी कुंडली के लग्न और navmansh चलित आदि के भावों में बारे भावों के बारे में बताऊंगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने। तब तक के लिए कुछ भी चीज तो छूटी नहीं है, लगभग तो सब कुछ बता चुका हूं। चंद्रमा का नक्षत्र ठीक है, शनि भी ठीक है, ऊर्जा दे रहे हैं, पर ये दोनों अगर अतिशत्रु के नहीं बैठे होते तो और भी ज्यादा अच्छी बात हो सकती थी। यहाँ पे चार ग्रह हैं पर सूर्य यहाँ पे ज्यादा प्रभावी हो रहे हैं। बुध ठीक होगा, पत्नी सुंदर मिलेगी। शुक्र यहाँ है, पद धारण कराएंगे, केतु यहाँ पे नुकसान नहीं करेंगे, लग्न को पापकर्त्री नहीं लगा है। बहुत बहुत नमस्कार।